उत्तर प्रदेश के कानपुर में AIMIM मेयर और वार्ड पार्षदों का लड़ेंगे चुनाव, सभी सीटों पर उतारेंगे अपना उम्मीदवार। बड़ी खबर बता रहे हैं उत्तर प्रदेश में, जहां पर AIMIM कई सालों से अपना जर जमा रहा है, लेकिन वहां पर कामयाबी नहीं मिल रहा है। यानी पिछले दफ़ा वहां पर वार्ड पार्षद चुनाव में AIMIM ने 12 उम्मीदवार उतारा था, यानी 2017 में उनका एक उम्मीदवार कामयाबी मिला, तो वहीं आठ उम्मीदवार जो है आठ उम्मीदवार जो है जीतते जीतते हारे। लेकिन इस बार जो है AIMIM कमर कस लिया है, सभी सीटों पर मेयर और वार्ड पार्षदों के उम्मीदवार उतारेंगे और जिसके लिए उनका तैयारी जोर पर है। बताया जा रहा है कि AIMIM हौसले नहीं हारा है, उत्तर प्रदेश में लगातार उनका प्रयास जारी है। चूँकि पिछले विधानसभा में पुरजोर मेहनत के बावजूद भी कामयाबी नहीं मिला था, उसके बावजूद भी AIMIM पूरी मजबूती के साथ अब नगर चुनाव में अपना किस्मत आजमाने जा रहा है। बड़ी खबर यह है कि सभी वार्डों में इस बार वार्ड परिषद के चुनाव लड़ेंगे, तो वही मेयर का भी कानपुर में चुनाव लड़ने के लिए पूरा तैयारी कर लिया है। लगातार कहीं ना कहीं पूरा जीत का दावा कर रहे हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में वहां के लोगों ने इस बार विधानसभा चुनाव में AIMIM को इस बार नकारा, लेकिन मेयर चुनाव और पार्षद चुनाव में इस बार शायद मौका दे सकता है। इसी वजह से पूरा कोशिश है और लगातार जो है AIMIM के प्रदेश अध्यक्ष शौकत अली अलग-अलग जिलों का दौरा कर रहे हैं और नगर चुनाव की तैयारी में जुट चुके हैं। फिलहाल आप देख रहे हैं the message news. इस तरह से न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छा लगे तो लाइक करें और दोस्तों को शेयर करें।